जय हिंद, नमस्कार मेरे शेर सैन्य लाडलो लाडलियों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल ARMY ACADEMY पर। दोस्तों आज का ये वीडियो स्पेशली बहुत सारे बच्चों की डिमांड आती है कि सर CRPF भर्ती 2022 आएगी या नहीं आएगी, इसको लेकर, क्योंकि जो बच्चे जिनका पेपर अभी एसएससी जीडी का पेपर ठीक ठाक नहीं जा रहा है या अच्छे से नहीं जा रहा है, उनको चिंता है, क्योंकि उनको खुद को पता है कि वो कैसा स्कोर कर रहे हैं, कैसा पेपर का लेवल है। आप सभी को पता है कि पेपर का जो लेवल है काफ़ी ईजी लेवल आ रहा है, कोई बहुत बड़ा हार्ड या बहुत ही ऐसे बहुत बड़ा लेवल नहीं आ रहा है कि अगर आपका बहुत ही लो लेवल या लो स्कोर पे आपका नंबर आ जाए, क्योंकि एसएससी जीडी में आपको पता है पोस्ट ऑफ वैकेंसी पिछली बार के बजाय इस बार काफ़ी कम है, कि पिछली बार जहाँ साठ हज़ार थी वहीं आज पच्चीस हज़ार के आसपास पद हैं, तो पदों में बहुत कमी है। ठीक है, दूसरी चीज़ कि इस बार जिनका भी स्कोर अच्छा नहीं हुआ है, अब उनके टेंशन खा रही कि अगली वो भर्ती कौन सी देखेंगे। तो उनके दो तीन कमेंट सबसे ज़्यादा आते हैं। एक तो कौन सा RPF भर्ती, आपको पता है RPF भर्ती 2019 में आने वाली थी, लेकिन अभी तक नहीं आई। एक तो RPF भर्ती, दूसरी अब जो एक नई उम्मीद उठी है वो है CRPF भर्ती। CRPF क्यों? क्योंकि CRPF में आप सभी को पता है जो पोस्ट ऑफ वैकेंसी थी, यानी इस बार एसएससी जीडी के लिए जो गृह मंत्रालय के आंकड़े थे उसके अनुसार लगभग अट्ठाईस हजार पदों की वैकेंसी खाली थी। और अगर एनआईए में देखा जाए तो एनआईए में भी लगभग एक हजार के आसपास पोस्ट ऑफ वैकेंसी खाली थी, लेकिन इन दोनों को भी इस बार एसएससी जीडी में ऐड नहीं किया गया। तो सभी ये अनुमान लगा रहे, अनुमान मैं बता रहा हूँ, इसका कोई हंड्रेड परसेंट प्रूफ नहीं है, सभी अनुमान लगा रहे हैं कि इस बार ये भर्ती आ सकती है अलग से CRPF. लेकिन लाडलो की देखो क्या गारंटी है कि आएगी ही आएगी। तो जितने भी बच्चे इसके भरोसे बैठे हैं कि आएगी आएगी, मैं आपको बता दूं इसकी कोई गारंटी या कोई श्योरिटी नहीं है कि CRPF की वैकेंसी अलग से आएगी। ये पॉसिबिलिटी अगर बनती है अलग से तो एक चीज़ ज़रूर बनती है, वो ऐसा हो सकता है कि एसएससी जीडी की जो भर्ती अभी चल रही है इसकी गति तेज कर दी। अगर इसकी गति तेज कर दी जाए तो हो सकता है कि ये भर्ती कंप्लीट होने के बाद में वापस दोबारा एसएससी जीडी की जो अगली वैकेंसी है उसमें एक बड़ी भर्ती बन के ऐसे CRPF की वैकेंसी है, पोस्ट ऑफ वैकेंसी डबल आ जाए, ठीक है, ताकि इसी लेवल की वो भर्ती भी बन जाए। दूसरा एक हो सकता है कि CRPF अलग से भर्ती कराए, क्योंकि कंडीशन इसलिए बनती है क्योंकि CRPF आपको पता है कि CRPF एकमात्र ऐसा बल है जो विश्व का सबसे बड़ा पैरामिलिट्री फोर्स है, सबसे बड़ा पैरामिलिट्री फोर्स एकमात्र बल है, क्योंकि लगभग तीन साढ़े तीन लाख के आसपास की इसकी फोर्स है, सबसे बड़ा पैरामिलिट्री फोर्स है। दूसरा है बीएसएफ, ठीक है। तो CRPF अलग से वैकेंसी कराए।
ये बात कहाँ तक सच है तो मैं आपको बताऊं, ये बात सिर्फ अफवाह तक सच है। कहाँ तक? अफवाह तक सच है, बाकी इसमें कोई हंड्रेड परसेंट सत्यता नहीं है लाडलो। ज़्यादा प्रायोरिटी ये बनती है कि इस वैकेंसी का कोई अता पता नहीं, अगर इसी वैकेंसी को निकालना था तो एसएससी जीडी के द्वारा भी निकाला जा सकता था। अलग से वैकेंसी एक ही कंडीशन में निकल सकती है कि CRPF अपनी टोटल वैकेंसी जिस प्रकार से हेड कांस्टेबल की लेती है, जिस प्रकार से ट्रेडमैन की लेती है, उन सभी को मिक्स करके अगर एक वैकेंसी निकाल दे जिसमें टाइप्स ऑफ वैकेंसी अलग अलग हो जाए, जैसे कौन कौन सी, आरओ यानी रेडियो ऑपरेशन, ट्रेडमैन, एससीएम और जीडी, ठीक है। अगर इन इतने पदों पर और साथ ही अगर सीपीओ का अगर लेवल ऐड करके या सीपीओ की, की वो अगर खुद की भर्ती खुद कराए यानी एसआई रैंक तक, तो हो सकता है कि इसकी वैकेंसी एक बहुत ही अच्छे पदों की वैकेंसी बन जाती है। तो अगर CRPF की वैकेंसी आएगी तो उसमें टाइप्स ऑफ वैकेंसी काफ़ी आएगी। केवल जीडी जीडी के लिए CRPF की वैकेंसी आए और ऑल इंडिया में सभी का एग्जाम करा के कंपटीशन लेवल पे फिर CRPF करा जाए तो इसके चांसेस बहुत कम है। आ जाइए, अगर आपको मान लो कि आने को आ सकती है, लेकिन मैं ये नहीं कहता कि आप इसके भरोसे बैठो। मेरा मानना यह है कि आपको इसके भरोसे नहीं रहना है। अगली बार जब भी आए तब तक आपको इसका इंतजार नहीं करना कि CRPF की वैकेंसी आएगी तब मैं उसकी तैयारी करूँ, इसके भरोसे नहीं बैठना। उसकी बजाय मैं आपको बताऊं कि ग्रुप डी का एग्जाम आ गया है, वो एग्जाम होगा ही होगा। आरपीएफ कांस्टेबल की वैकेंसी हंड्रेड परसेंट आएगी ही आएगी। इसके अलावा हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल की वैकेंसी CRPF में भी आएगी, बीएसएफ में भी आएगी। इसके अलावा दिल्ली पुलिस की वैकेंसी हंड्रेड परसेंट आएगी, यूपी पुलिस की आ चुकी है, राजस्थान पुलिस की आ चुकी है, एमपी पुलिस की भी आ रखी है। तो इन वैकेंसी यानी जिसमें आप एलिजिबल है उन पे ज़्यादा फोकस करिए लाड लो, ठीक है, ना कि इसके भरोसे बैठ जाइए। आए नहीं आए कोई इसकी श्योरिटी नहीं है। क्या गारंटी है कि आएगी, तो कुछ भी गारंटी नहीं है। कोई भी ऐसा लेटर कहीं पर भी अवेलेबल नहीं है जो आपको ये गारंटी दे दे कि CRPF की अलग से वैकेंसी आएगी। ना CRPF की कोई ऑफिशियल वेबसाइट पर है ना कहीं और है। पोस्ट ऑफ वैकेंसी खाली है, इसमें कोई शक नहीं है। ये बात मैं आपको हंड्रेड परसेंट बता दूं कि लगभग अट्ठाईस हज़ार प्लस, अट्ठाईस हज़ार नहीं, अट्ठाईस हज़ार से प्लस भी वैकेंसी खाली है। लेकिन अब सरकार है, इस वैकेंसी को किस प्रकार कंडक्ट कराए वो उन पर डिपेंड करता है। हो सकता है कि बैक टू बैक जैसे सीपीओ की वैकेंसी आती है कि अगली वैकेंसी चलती रहती है, पिछली वैकेंसी के पेपर होते हैं, अगले के मेडिकल होते हैं, इस प्रकार बैक टू बैक एक क्रम में डाले तो CRPF की वैकेंसी उसमें ज़्यादा दे दे, ठीक है, तो वो एक अलग प्रायोरिटी बनती है। लेकिन अलग से CRPF की भर्ती और आप उसके भरोसे बैठे रहो, ये गलत बात। आएगी तो देखिए, ठीक है लाड दो, तो इसके चक्कर में नहीं रहे क्योंकि कोई गारंटी नहीं है बेटा, जब आएगी तो देखी जाए, ठीक है। और नॉर्मल पदों पर तो वैकेंसी CRPF की होती रहती है, जैसे हेड कांस्टेबल हो गया, ट्रेडमैन हो गए, या नॉर्मल जो एसआई है, एएसआई इंस्पेक्टर, इनकी मेडिकल डिपार्टमेंट में होती रहती है लाड, ठीक है। जय हिंद, जय भारत।